हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Munendra singh एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो में। और आज की वीडियो वो तीसरी वीडियो होने वाली है careeroptions वाली सीरीज़ की। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नए इमर्जिंग फील्ड की जिसका नाम है biotechnology. और मैं कुछ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से एज अ बायोटेक्नोलॉजिस्ट, मैं एक बायो बायोटेक बायोटेक का स्टूडेंट हूँ, तो मैं बताने वाला हूँ अपने कुछ एक्सपीरियंस से बेस्ट इन्फॉर्मेशन दूंगा आपको एडमिशन की कि कहाँ कहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हो, कुछ best colleges, fees structure and scope वगैरह, इन सब के बारे में मैं बेस्ट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना और चैनल को अगर subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। चलिए कार्यक्रम शुरू करते हैं।
सो biotechnology biotechnology एक ऐसा फील्ड है जहाँ पर ना हम केवल biology के बारे में पढ़ते हैं, बल्कि हम इसमें टेक्नोलॉजी की मदद से कुछ इम्प्रूवमेंट करते हैं, कुछ एडवांस करते हैं, फिर हम उससे कुछ सीखते हैं। तो ये बहुत ही एक नया एक इमर्जिंग फील्ड है जहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़, स्कोप वगैरह सब चीज़ अभी बढ़ने वाली हैं, क्योंकि ये अभी धीरे धीरे स्टार्ट हो रहा है। तो ये बहुत ही एक अच्छा फील्ड है।
एंड यार मैं बात करूँ कि जो biotechnology, ये इसका जो नाम है ये खुद दर्शाता है biology विद टेक्नोलॉजी, ये चीज़ इसे खुद दर्शाता है। एंड अगर मैं बात करूँ इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि कोई भी स्टूडेंट जो अपनी ट्वेल्थ कंप्लीट करता है साइंस स्ट्रीम से, यानी कि चाहे पीसीएम हो चाहे पीसीबी हो, तो वो उससे कंप्लीट करता है तो वो इस कोर्स को परस्यू करने के लिए एलिजिबल है। एंड अगर मैं बात करूँ, आप अगर एक research ओरिएंटेड बच्चे हो या आप किसी फार्मास्यूटिकल कंपनी या केवल इंडस्ट्री में काम करना चाहते हो, तो अगर आप एक research ओरिएंटेड बच्चे हो तो आपको हमेशा बीएससी ऑनर्स या बीएससी परस्यू करनी चाहिए इन biotechnology, क्योंकि ये आपके लिए ज़्यादा स्कोप एंड ज़्यादा वेज खोलेंगे आपके research के लिए। अगर आप वहीं पर आप एक इंडस्ट्री में काम करना चाहते हो तो आपको हमेशा बीटेक बायोटेक परस्यू करना चाहिए, जहाँ पर आपको सैलरी भी अच्छी मिलेगी। एंड यार अगर हम बात करें कि कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जो इस कोर्स को ऑफर करते हैं, तो बेसिकली मैं बता दूं कि कोई ज़्यादातर सभी नामी कॉलेज, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो गवर्नमेंट हो, वो इस कोर्स को ऑफर करते हैं। तो उन कॉलेजेस के नाम जैसे कि हमारे बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी है, आईआईटी बीएचयू है, दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, आईआईटीज़ होते हैं, एनआईटीज़ होते हैं, बिरला इंस्टीट्यूट है, lovelyprofessionaluni है, amityuniversity है, और बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इस कोर्स को ऑफर करते हैं। एंड अगर अब मैं बात करूँ कि इसके फ़ीस स्ट्रक्चर की, तो बीएससी और बीएससी बायोटेक की फ़ीस नॉर्मल क्या हो सकती है, तो बेसिकली प्राइवेट कॉलेजेस में जो फ़ीस हो सकती है वो हमारी ढाई लाख से पाँच लाख हो सकती है। ये मैंने एक एवरेज बताया है, ये कोई फिक्स्ड प्राइस नहीं है किसी भी कॉलेज की। तो बेसिकली जितने भी हमारे प्राइवेट कॉलेज हैं उनकी ऑन एन एवरेज जो फ़ीस है वो ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में होती है इस कोर्स की। एंड वहीं किसी गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें, किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज की जो फ़ीस होती है वो बीस से चालीस हज़ार के बीच में, जो फ़ीस होती है वो बीस से चालीस हज़ार के बीच में हो सकती है गवर्नमेंट कॉलेज की बीएससी ऑनर्स बायोटेक यानी कि बीएससी बायोटेक स्टूडेंट्स के लिए। एंड जैसा कि मैंने बताया कि ये कोई भी फिक्स्ड प्राइस नहीं है, ये मैंने कुछ एवरेज निकाला है कि बहुत सारे कॉलेज की फ़ीस देखकर ये सब मैंने बताया है। एंड अगर अब मैं बात करूं कि एडमिशन हम किस तरीके से ले सकते हैं कि किसी कॉलेज में, तो हम कॉलेज में एडमिशन हमारा दो तरीके से हो सकता है। पहला हमारा टेन प्लस टू के मार्क्स के बेसिस पे, दूसरा हमारा एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पे। तो हमारा किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए हमें जो टेन प्लस टू की जो मार्क्स की रिक्वायरमेंट है वो हमारे लेस देन सिक्सटी परसेंट marks से हमारा काम हो जाएगा।
वहीं अगर मैं बात करूँ किसी गवर्नमेंट कॉलेज की, तो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए जो हमारा मार्किंग क्राइटेरिया है वो बहुत ही हाई रहता है, यानी कि कट ऑफ लिस्ट बहुत ही हाई जाती है। एंड वहीं मैं बता दूँ तीसरा जो तरीका है किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, तो वो हमारा होता है कि वो जितने ज़्यादातर जो मतलब कुछ जो कॉलेज होते हैं वो नीट के स्कोर के बेसिस पे भी आपको सिलेक्शन देते हैं, आपको लिस्ट देते हैं, आपको सिलेक्ट करते हैं। तो बेसिकली तो अगर आप अच्छा नीट में स्कोर अच्छा करते हो या उनके जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं या प्राइवेट कॉलेज हैं जो अपना टेस्ट जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराते हैं, उसमें अगर आप अच्छा स्कोर करते हो तो आप हंड्रेड परसेंट scholarship पे भी वहाँ पे पढ़ सकते हो और उसको उसको परस्यू कर सकते हो। एंड अगर मैं इसमें बात करूँ कि इसमें स्कोप की कि क्या क्या स्कोप्स हैं, तो मैं बता दूँ क्या ये एक नया एक इमर्जिंग फील्ड है जहाँ पे बहुत सारा स्कोप है, वो काफ़ी स्कोप है। तो यार इसको इसको परस्यू करने के बाद आप research लैब्स में, बायोटेक पार्क्स में, फार्मा कंपनीज़ में, इन सब इंडस्ट्री में काम कर सकते हो और एक बहुत ही अच्छी सैलरी पा सकते हो। तो यार वो सैलरी ऑन एन एवरेज मैं बता दूँ कि तीन से पाँच लाख रुपए पर एनम आपकी सैलरी आप कमा सकते हो, यानी कि चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये आप पर मंथ कमा सकते हो अगर आपका स्किल सेट अच्छा है, आपकी नॉलेज अच्छी है तो। एंड यार एक डायलॉग जो मैंने मूवी में किसी में सुना था कि वो कहते हैं कि अगर कोई चीज़ अच्छी है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो और इम्प्रूव नहीं हो सकती, यानी कि और बेहतर नहीं बन सकती। सो यार कि इस फील्ड में और इम्प्रूव करने के लिए और अच्छा फोड़ने के लिए हमें इस मास्टर डिग्री यानी कि हमें मास्टर्स परस्यू करना चाहिए, जिससे आपको और नॉलेज मिलेगी और एक्सपीरियंस मिलेगा, जिससे आपका स्किल सेट इंप्रूव होगा, एक्सपीरियंस इंप्रूव होगा, नॉलेज इंप्रूव होगी, जो डायरेक्टली आपकी growth में हेल्प करेगा। और डायरेक्टली आपको क्या होगा, आपको बहुत सारे बेनिफिट होंगे in the in the money की बात मैं करूँ, मतलब पैसे में भी, आपकी स्किल में, नॉलेज में, इन सभी में आपको बहुत अच्छी growth होगी। एंड यार अगर आप एक research एंथुजियास्ट हो, अगर आपके अंदर कुछ खोजने की, कुछ research करने की आपके अंदर एक जिज्ञासा है, तो आपको पीएचडी यानी कि डॉक्टर डिग्री इन biotechnology आपको परस्यू करनी होगी। उसके बाद आपके लिए बहुत सारे रास्ते खुल जाएंगे, फिर उसके बाद आप research कर सकते हो। तो बेसिकली अगर research आप कर लेते हो तो इसके बाद आप एज अ लेक्चरर भी आप पचास से सत्तर हज़ार रुपये और ज़्यादा ही कमा सकते हो in the field of biotechnology और in the field of academics, आप उससे ज़्यादा पैसे कमा सकते हो। एंड इसके बाद मैं बता दूं यार कि आपके अंदर जो मैं हमेशा बोलता हूं कि आपके अंदर कुछ ऐसी चीज़ होती है जो आप हमेशा अगर आप उस चीज़ को फॉलो करते हो, अपने पैशन को फॉलो करते हो, तो आप हमेशा वो काम अचीव कर सकते हो जो आप खुद सोच नहीं सकते, दूसरे उस चीज़ को कभी सोच नहीं सकते, उतनी सक्सेस आप पा सकते हो। चलो यार ये तो बात हुई अपने पैशन को जानने की, अपने पोटेंशियल को जानने की। तो लेकिन यार मैं रियलिटी में बात करूँ कि जो हमारा biotechnology का जो स्कोप है वो इंडिया में और अदर कंट्री अदर कंट्रीज़ के कंपैरिजन में, तो इंडिया में जो अभी हाल ही में जो स्कोप है अदर कंट्रीज़ के मुकाबले में वो बहुत ही कम है, बहुत ही कम है। लेकिन हमारी जो कंट्री है वो डेवलपिंग कंट्री है, धीरे धीरे यहाँ पर भी इम्प्रूव होगा, बहुत ही अच्छा स्कोप होगा। एंड बायोटेक करने के बाद आपके आपके पास कौन कौन सी पोजीशंस होती हैं जिनको आप संभाल सकते हो, तो मैं बता दूं यार कि मेडिकल कोडर के तौर तौर पे, और हमारा क्या हुआ, research एसोसिएट हुए, एसोसिएट बायोटेक्नोलॉजिस्ट हुए, बायोटेक इंस्ट्रक्टर हुए हमारे, तो इन सब की पोजीशन आप संभाल सकते हो। एंड एट द एंड वही कहना चाहूँगा, जिस चीज़ में आपको फील होता है कि आप ये चीज़ काम कर सकते हो, आप जिसमें आपकी फीलिंग जुड़ी हुई हो जिस काम से करने से, तो आप उस चीज़ को कभी छोड़ना मत, वो आपको कहीं ना कहीं लेके ज़रूर पहुँचेगा। सो आज की वीडियो में बस इतना ही यार। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, comment करके बताना कैसी लगी। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, एक नेक्स्ट careeroptions वाली वीडियो में। तब तक के लिए शुक्रिया।